हेलो वंडरफुल पीपल, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। सो, आज हम करेंगे important MCQs on popular personalities of India, ठीक है। तो यहाँ पे 20 MCQs का सेट रहेगा और आपने कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर बताना है, ठीक है। तो चलिए, ये सारे pyqs है, ठीक है, किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं, ssc वगैरह के एग्जाम में आए हुए हैं, तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, आपने याद करना है इनको और मुझे आंसर भी देना है अगर आपको ऑलरेडी इनका आंसर पता है तो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। Very very important question, who among the following never presided over a session of the Indian National Congress, ठीक है, किस में, किसने इसमें से, ठीक है, ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कौन से लीडर ने कभी भी इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन प्रिसाइड नहीं किया है, वो प्रेसिडेंट नहीं बने हैं, ठीक है। तो बताइए ज़रा करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा। मैं आपको 2 मिनट का समय दूंगी, 2 मिनट का नहीं 2 सेकंड का समय दूंगी, चलिए ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा इसका that is the Bal Gangadhar Tilak, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक जी ने कभी भी आईएनसी का सेशन जो है वो प्रिसाइड नहीं किया है और इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया था 1890 में, मगर कभी भी प्रेसिडेंट नहीं बने वो। और साथ में ये लाल, बाल और पाल, इसका भी ये पार्ट है, ठीक है। आ, लाल से क्या है? लाला लाजपत राय। बाल से क्या है हमारा, बताइए, बाल से क्या है आप लोग बताओ, और पाल से क्या है, ठीक है। ये लोग आप कमेंट सेक्शन में बताओगे, यहाँ पर लिखा भी हुआ है लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल के साथ बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, लाल, बाल और पाल, ठीक है, बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय, ठीक है, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 2 आपकी स्क्रीन पे है, to which state does Pawan Kumar Chamling who served as a chief minister of an Indian state for a long period belong to, ठीक है। तो पवन कुमार जी कौन सी स्टेट को बिलोंग करते हैं बताइए ज़रा। अब आप बोलोगे मैम ये कहाँ इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, जब आप इसकी एक्सप्लेनेशन को पढ़ोगे तो फिर आपको पता चल जाएगा। तो ये जो पवन कुमार जी हैं ये सिक्किम को बिलोंग करते हैं, सिक्किम स्टेट को बिलोंग करते हैं। क्यों ये यहाँ पे लाए गए हैं, क्यों इ-, इस क्वेश्चन को मैंने डाला है, इसलिए लाए गए हैं क्योंकि इनका जो है वो लॉन्गेस्ट सर्विंग ये सीएम रहे हैं, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक, 1994 से 2019 तक, ठीक है। तो ये सीएम रहे हैं 24 इयर्स एंड 165 डेज, और कौन से स्टेट के, सिक्किम स्टेट के रहे हैं, ठीक है। चलिए question number 3, dash was the founder of the Bahujan Samaj Party, ठीक है। तो बहुजन समाज पार्टी के फाउंडर कौन है बताइए। तो ऑप्शन यहाँ पे जो करेक्ट रहेगा वो रहेगा option D, that is Kanshi Kumar. Kanshi Kumar या कैसे भी आप इसको प्रोनाउंस करो, ठीक है। तो अगर आपको ये ऑप्शन दिखेगा आपके ऑप्शन में से तो आपने इस, इसको टिक करना है। और इन्होंने कब बनाई थी बहुजन समाज, अ, समाज पार्टी, 1984 में बनाई थी। और ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आपका हो गया। क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते हैं, the call for total revolution, ठीक है। तो टोटल रेवोल्यूशन का कॉल किसने दिया था, ठीक है, चलिए बताइए।
करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन डी होगा, that is Jayaprakash Narayan, ठीक है। जयप्रकाश नारायण जो है इन्होंने ये जो है टोटल रेवोल्यूशन का काल दिया था। और अगर हम बात करें जयप्रकाश नारायण नारायण जी की, तो इनका कई बारी बोला जाता है कि लोकनायक किसको बोला जाता है, ठीक है। लोकनायक हिस्ट्री में किसको बोला जाता है, तो लोकनायक नायक भी जयप्रकाश नारायण जी को ही बोला जाता है। और एक और है लोकमान्य, ठीक है, लोकमान्य किसको बोला जाता है, बाल गंगाधर तिलक को बोला जाता है, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ये। इसको, इनको जो है जयप्रकाश नारायण जी को hero of the quit India movement भी कहा जाता है, ठीक है। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। इनको भारत रत्न अवार्ड भी मिला है 1999 में, और अभी भारत रत्न अवार्ड, ठीक है। अच्छा ये बताओ भारत रत्न अवार्ड मैक्सिमम कितने लोगों को दिया जा सकता है? तो मैक्सिमम तीन लोगों को भारत रत्न अवार्ड दिया जा, जा, जा सकता है हर साल, मगर इस बार, ठीक है, इस बार पांच लोगों को भारत रत्न अवार्ड मिला है, ठीक है। तो वो पांच लोग कौन-कौन से हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। एक तो है लाल कृष्ण आडवाणी, ठीक है, एम एस स्वामीनाथन, उनको भी मिला है। और एक हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, पूर्व प्राइम मिनिस्टर रहे हैं हमारे, बताइए ज़रा वो कौन से हैं, ठीक है। तो एक नरसिम्हा राव जी को भी मिला है, ठीक है। तीन मैंने बता दिए, दो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, ठीक है। एक कर्पूरी ठाकुर है, ठीक है, कर्पूरी ठाकुर जी को भी मिला है। अब एक रह गए, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर है, पहले बता देती हूँ, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रहे हैं वो, आ, उनका नाम क्या है जिनको भारत रत्न मिला है, तो आपने मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। इससे क्या होगा, आपका भी रिवीजन हो जाएगा और नए बच्चे जो भी देखेंगे कमेंट सेक्शन में उनका भी जो है वो रिवीजन हो जाएगा, उनको भी कुछ नया सीखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए question number five, who among the following won the first Indian Grand Prix Formula One car race, ठीक है। तो किसने पहली Indian Grand Prix Formula One car race जीती है, तो उनका नाम क्या है बताइए जरा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा, सेबेस्टियन विटल, ठीक है, option C is the correct one, जो कि कब हुई थी ये, 2011 में हुई थी, ओके। चल ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है। Question number six, Anju Bobby George is associated with which of the following sport, ठीक है। अंजू बॉबी जॉर्ज कौन से जॉर्ज जो हैं वो कौन से खेल से संबंधित है, अंजू बॉबी जॉर्ज कौन से खेल से संबंधित है बताइए जरा। करेक्ट आंसर तो ए से अंजू और ए से एथलीट, ठीक है, ए से अंजू और ए से एथलीट। ये वो वाली अंजू नहीं है, क्या नाम था उस वो फीमेल का जो पाकिस्तान चली गई थी शायद से, ठीक है, शायद उनका भी नाम अंजू ही था, ठीक है। तो ऐसे भी याद रख सकते हो कि जो अंजू है वो आ, मतलब दौड़ लगा के भागे, ठीक है, तो एथलीट्स होते हैं ना, दौड़ वगैरह भी लगाते हैं, ठीक है, तो ऐसे भी याद रख सकते हो athlete. Question number seven, Question number seven, who is the only female boxer in the world to become world amateur boxing champion for a record six times? ठीक है, तो कौन ऐसी पहली फीमेल बॉक्सर है वर्ल्ड की, पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं हम, है भी ये इंडियन, मैं बता देती हूँ, जो सिक्स बार बॉक्सिंग चैंपियन बनी है, कौन है वो? तो आप सभी को पता है हमारी प्यारी मैरी कॉम। ठीक है, option A is correct one. चलिए question number eight, Sachin Tendulkar made his test cricket debut against the team of which one of the following nation? ठीक है, तो मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर, इन्होंने पहला टेस्ट क्रिकेट जो डेब्यूट मतलब टेस्ट क्रिकेट खेला था, कौन सी टीम के खिलाफ खेला था? तो वो है हमारा पड़ोसी Pakistan। Option D is the correct one. Question number nine, who become the first Indian female athlete to win two individual Olympics medal? ठीक है, तो दो इंडिविजुअल ओलंपिक मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो ये है पीवी सिंधु। ठीक है, पीवी सिंधु कौन से स्पोर्ट से एसोसिएटेड है बताइए जरा। ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताइए कौन से स्पोर्ट से एसोसिएटेड है ये। Question number ten, question number ten आपकी स्क्रीन पे है, which Indian cricketer has score the most number of run in a single world cup? ठीक है, तो सिंगल वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले कौन है? ठीक है, तो इन ऑप्शन में से कौन से हैं? सही आंसर क्या हो जाएगा बताइए जरा। तो पहले शायद सच-, सचिन तेंदुलकर जी थे, मगर अब जो इसका करेक्ट आंसर है I think Virat Kohli is the correct one. अगर इसमें कोई मिस्टेक होगी, वैसे ये तो चेंज होता रहेगा ना, ये डायनेमिक डाटा है, तो अगर कोई बाद में देखेगा पाँच छः महीने बाद या एक साल के बाद इस वीडियो को, तो उस समय आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। वैसे वर्ल्ड कप तो देर बाद ही होता है, तो अभी तक शायद विराट कोहली ही है। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पे है, the Indian to beat the computers in mathematical wizardry is. ठीक है, जिन्होंने कंप्यूटर को भी हरा दिया था वो कौन है? शकुंतला देवी। ठीक है, इनकी वीडियो देखना कई बार, इतनी फास्ट ये कैलकुलेट कर लेती हैं कि जितना कोई कैलकुलेटर भी नहीं कर सकता है, कंप्यूटर भी नहीं कर सकता है, तो इसलिए इनको क्या कहा जाता है, ह्यूमन कंप्यूटर के नाम से भी जाना जाता है, ह्यूमन कंप्यूटर। ठीक है, question number twelve, who declare that his ultimate aim was to wipe every tear from every eye. तो इतने महान इंसान कौन है बताइए ज़रा, जिन्होंने ये बोला कि मैं हर आंख से आंसू मिटा दूंगा, ठीक है, तुम्हारे लिए मैं सब कुछ कर जाऊंगा तुम्हारे आंसू के लिए, तो कौन है वो? जवाहरलाल नेहरू जी है, ऑप्शन सी, हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, तो अपनी famous speech freedom at the midnight में उन्होंने बोला था, पहले प्रधानमंत्री ये इंडिया के रहे हैं, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, सिंपल है मगर ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं एग्जाम में। Ashoka Pandit is known for his outstanding performance in which field? ठीक है, तो अशोक पंडित जी आ, कौन सी फील्ड से एसोसिएटेड है, कौन सा इनका स्पोर्ट्स है?
जो ये जिसके साथ एसोसिएटेड है तो वो कौन है? ठीक है, तो शूटिंग। ठीक है, अशोक का अगर आप ए हटा दो तो क्या बनेगा? शोक। और किसका शौक है इनको? शूटिंग का शौक है, शूटिंग का शौक है अशोक पंडित जी को। ठीक है, question number 14, flying Sikh of India कौन है? ऑप्शन डी मिल्खा सिंह, सबको पता है इनका। चलिए question number 15, in which year Miss Sushmita Sen become the first Indian women, first जब भी आया था तो इंपॉर्टेंट है, first Indian women to win the Miss Universe title. ठीक है, तो मिस यूनिवर्स टाइटल, अ, जो सुष्मिता सेन ने कब जीता था बताइए जरा, क्या होगा करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर है इसका 1994। ठीक है, 1994 में जीता था इन्होंने। ठीक है, तो पहली ये भारतीय थी जिन्होंने ये जीता था 1994 में। Limba Ram is associated with which sport? ठीक है, तो लिम्बा राम कौन से खेल से संबंधित है बताइए जरा, क्या सही आंसर हो जाएगा? तो आर्चरी इसका सही आंसर हो जाएगा। और I think ये ती-, वो होता है ना, तीर, अ, डालते हैं ना, धनुष और वो होता है। ठीक है, राम जी भी वही करते थे। ठीक है, तो इस तरह से भी याद रख सकते हो आप कि ये किस खेल से संबंधित है, कौन सा इनका स्पोर्ट्स है। ठीक है, किसमें है ये। तो इनको पद्मश्री भी मिला है 2012 में। Question number 17, Hitendra Desai was famous in which field? ठीक है, हितेंद्र देसाई जो है वो कौन सी फील्ड से एसोसिएटेड है? तो ये है ऑप्शन सी पॉलिटिक्स। ठीक है, पॉलिटिक्स से एसोसिएटेड है ये हितेंद्र देसाई। ठीक है, तो ये क्या है, चीफ मिनिस्टर रहे हैं गुजरात के और लीडर रहे हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के। Question number 18, who headed the first scientific group to leave for Antarctica in 1982? ठीक है, तो 1982 में जो साइंटिफिक ग्रुप अंटार्कटिका में गया था तो उसको किसने हेड किया था? ठीक है, तो उसने हेड किया था जिसने कसम खाई थी कि मैं अंटार्कटिका में जाऊंगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा सही answer? Kasim, doctor Kasim. Option B is the correct answer. Question number 19, Jaspal Raina is related to which of the following games? ठीक है, इनकी गेम बताइए कौन सी है ये? तो जसपाल जी एसोसिएटेड है शूटिंग के साथ। ठीक है, जिस पल वो शूटिंग करेंगे तो उनको बहुत आराम आएगा। ठीक है, जिस पल वो शूटिंग करेंगे, ऐसे याद रख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 20 और आज की वीडियो का लास्ट, आ, जो क्वेश्चन है, who inaugurated the parliamentary conference for the first person of India origin in Delhi? ठीक है, तो parliamentary conference for the first person of India origin, uh, Delhi में किसने इनॉग्रेट की है? तो हमारे prime minister Narendra Modi. Option B is the correct one. ठीक है, option B is the correct one. और ठीक है, कहाँ पे की गई है ये, तो ये आप सारा पीडीएफ में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आपको इस वीडियो से सीखने को कुछ मिला है और आपको इस चैनल से कोई भी हेल्प मिलती है तो आप भी अपना फीडबैक दे सकते हो सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक और शेयर करके अपने दोस्तों के साथ जो एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो चलिए आज इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। Bye bye, take care.